नमस्कार दोस्तों, वेलकम आप सबका फिर से हमारी इस ऑर्गेनिक ग्रीन गार्डन चैनल पर और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूं कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं होममेड ऑर्गेनिक neem pesticide, जो कि बहुत ही इफ़ेक्टिव है और पौधे के लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल है। दोस्तों मैंने खुद यूज करके, आ, मैंने एक्सपेरिमेंट करके भी देखा है, बहुत ही अच्छी रिजल्ट मिली है। देन तभी मैं आपके साथ ये रिजल्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आप इसे यूज करके आप देखेंगे, यकीन मानिए आपको बहुत ही फ़ायदेमंद ये आपको आने वाली है। तो दोस्तों ये पेस्टिसाइड बहुत ही आसानी से आप अपने घर पे बना सकते हैं या और ये हमारी एक ऑर्गेनिक होगी, इसमें किसी भी तरह के केमिकल कुछ कोई भी कंटेंट हमें नहीं डालनी है। सिर्फ नीम के पत्ते, और जब हम इस पर स्प्रे करेंगे तो दो सामान हमें इसमें ऐड करनी है जो कि हमारे घर पे अवेलेबल होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि किस तरह से आप इसे बना सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें नीम की पत्तियां कलेक्ट करनी होगी, जो कि अगल-बगल हमारे नीम के पेड़ बहुत होते हैं, तो आप उससे कलेक्ट करके लेके आएँ और इस तरह से स्वस्थ प-, जो पत्ते होते हैं उसी को आपको लेके आनी है। चलिए आपको यूज किस तरह से करनी है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हमें इसकी पत्तियाँ निकाल लेनी है। ये जो पत्तियाँ आप देख सकते हैं इसकी पत्तियाँ निकालनी है। देन इसकी स्टेम भी हम ले सकते हैं। एक साल पुरानी जो स्टेम्प होती है, जो पेल्सिन की थिकनेस जो होती है एक साल पुरानी, उसकी स्टेम भी ले सकते हैं। देन और ये हमारी जो अभी पत्तियाँ जो आप देख रहे हैं इसकी पत्तियाँ सबसे ज़्यादा कलेक्ट करनी है। तो चलिए कलेक्ट करते हैं और कुछ स्टेम भी हम ले लेते हैं। जिस तरह से अभी आप देख सकते हैं ये जो, जो पेल्सिन की थिकनेस मोटाई होती है, कुछ इस तरह से हमें छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं पत्तियाँ और ये स्टेम, पुरानी स्टेम जो हमें लेनी होती है। चलिए तो ये रहा दोस्तों, ये हमारी आ, कुछ स्टेम और कुछ पत्तियाँ, लगभग ये चार के जी है और दस लीटर पानी में हमें बनानी है। ये आप देख सकते हैं दस लीटर पानी है। चलिए कुछ इसमें और भी पानी हम ऐड कर लेते हैं, मतलब दस लीटर पानी में हमें लगभग चार के जी तक पत्तियाँ डालनी होती है। तो दस लीटर पानी हम इसमें ले लेते हैं और अब हमें इसकी पत्तियाँ जो है बिल्कुल वाश करनी है, एक साफ़ पानी में इस तरह से धो करके हमें दस लीटर पानी जो है उस पर हमें डाल देनी है। चलिए ये आप देख सकते हैं पानी में वाश करके हमें दस लीटर पानी में इसे उबालनी होती है। लगभग दो से अढ़ाई घंटे हमें इसे पूरी अच्छी तरह से पकानी होगी। देन जब दस लीटर पानी वो पाँच लीटर जब बन जाएगी तो वो लिक्विड जो हमारे लिए है कम, कंप्लीट बन के तैयार हो जाएगी। फिर मैं उसे आ, आ, हम आ, किसी भी पौधे में स्प्रे कर सकते हैं, चाहे वो आ, फूल वाले प्लांट हो या फिर वेजिटेबल वाले प्लांट हो प्लांट हो। तो चलिए दोस्तों अब इसे हमें अच्छी तरह से पकानी होगी लगभग दो से अढ़ाई घंटे, जब तक पाँच लीटर पानी बच जाए तब तक हमें इसे उबालनी होगी। तो चलिए।
चलिए ये रहा। और बीच-बीच में हमें किसी स्टिक के सहारे आपको इस तरह से चलाते रहनी है, इस तरह से चलाती रहनी है, जिससे जो पत्तियाँ होगी ऊपर नीचे होगी तो अच्छी तरह से पकेगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ देर बाद जब थोड़ी सी ये पक जाएगी। तो देख सकते हैं दोस्तों एक घंटे के बाद अभी बहुत ही अच्छे से ये उबाल मार रही है और, और पत्ते की कलर आप देख सकते हैं किस तरह से होने लगी है। तो ये धीरे धीरे अब पकेगी और इसके अंदर से जो रस होगी वो बिल्कुल लिक्विड हमारे पानी में ये डाइल्यूट हो जाएगी। तो चलिए कुछ और समय वेट कर लेते हैं, एक घंटे बाद मिलते हैं जब ये दस लीटर पानी थोड़ी सी सूख जाए। तो चलिए देख, देखते हैं दोस्तों कि कितनी पानी सूख गई है। बहुत समय हो गई है, लगभग दो घंटे। और ये आप देख सकते हैं बहुत सारी पानी सूख गई है, लगभग बहुत ही कम मात्रा में पानी बची है। तो ये अब करीब करीब बनने के काबिल हो चुकी है। इस तरह से बीच बीच में हमें स्टिक से ऊपर नीचे करते रहनी है। बट अब आप देख सकते हैं ये बिल्कुल बन चुकी है और पानी अभी आप देख सकते हैं जो हमने जो निशान अभी आप देख सकते हैं कि ऊपर की जो निशानी आप देख सकते हैं जो दस लीटर पानी की जो थी वो बहुत ही कम हो चुकी है। I think ये अब बन के तैयार है। अब इसे हमें निकाल करके छान लेनी होगी। चलिए इसे कुछ देर ठंडा करके हमें छान लेने हैं, छान लेते हैं। तो ये रहा दोस्तों, देखिए ठंडे पानी में इसे मैं डुबो के रखा जिससे जल्दी ये ठंडा हो जाएगी। Then मैं इसे फिर से छान के इसे रख लूँगा। तो चलिए वेट करते हैं। तो ये रहा दोस्तों, चलिए अब इसे हम छान लेंगे। इसकी लिक्विड बिल्कुल इस तरह से छन्नी में छान लेंगे जो कि बन के पूरी तरह से ये तैयार हो जाएगी। तो ये रहा दोस्तों, बिल्कुल आ, हमने छान के भी इसे रख ली है। अब चलिए इसे इस्तेमाल किस तरह से करनी है आप इसे ध्यान रखें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसे किस तरह से यूज किया जाए हम देख लेते हैं। ये हमारी अभी आप बोतल देख सकते हैं, दो लीटर की बोतल है। इसमें आ, पानी हमने डाल रखी है और इस पर डालने के लिए हमें एक नींबू की ज़रूरत पड़ेगी और एक आ, लिक्विड जो डिश बार होती है या फिर शैम्पू हम इसमें यूज कर सकते हैं, क्योंकि शैम्पू या लिक्विड जब हम डालेंगे तो ये पानी में बिल्कुल अच्छी तरह से डाइल्यूट हो जाएगी। Then जब मैं स्प्रे करूंगा इस पत्तों के ऊपर, जब पौधे के ऊपर हम स्प्रे करते हैं तो ये जो साबुन की लिक्विड है वो चिपक जाएगी और एक, एक तरह की सुरक्षा बनती है पत्तों के ऊपर। तो चलिए इसे मैं लगभग ये दो लीटर पानी में डेढ़ सौ एम एल ले लेंगे ये लिक्विड, ये आप देख सकते हैं। और इस पर अब हम एक शैम्पू का आधा टुकड़ा इस पर डाल लेंगे और नींबू का भी आधा टुकड़ा हम डालेंगे। चलिए नींबू पहले काट लेते हैं।
एक टुकड़ा नींबू का रस इस पर हमें पूरी अच्छे तरह से इसमें मिला देनी है। उसके बाद शैम्पू का भी हम आधा शैम्पू इसमें डाल देंगे। चलिए
अब इसे हम
चलिए शैम्पू भी हम डाल लेंगे। ये आ, एक लिक्विड जो है पानी में थोड़ी सी आ, एक चिपचिपा बन जाता है, जब इसका स्प्रे करेंगे तो पत्तों में ये बैठ जाएगी, इसलिए इसे हमें डालनी होती है।
अच्छी तरह से हम इसे डिसॉल्व कर लेंगे।
कोई भी चीज़ हम डाल सकते हैं, शैम्पू या लिक्विड जो बार की जो डिश बार की जो लिक्विड आती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अच्छी तरह से डाइल्यूट कर लेंगे और इस दो लीटर पानी में हम इसे मिला देंगे। अच्छी तरह से सेक कर लेनी है, हिला लेनी है, उसके बाद हमें स्प्रे करनी होती है। चलिए अब ये लिक्विड हम इस पर मिला देंगे दो लीटर पानी में और फिर इसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब ये हमारी बनके तैयार है स्प्रे करने के लिए।
देखिए, अब इसे हम थोड़ा सेक करेंगे, हिलाएँगे, रोक तो।
चलिए अब इसे हम यूज करके आपको दिखाते हैं कि किस तरह से हम इसे यूज कर सकते हैं।
ये अब हम इसे पूरी तरह से अच्छी तरह से सेक करेंगे।
इस तरह से अच्छी तरह से हमें हिला करके सेक करके इस तरह से मिला लेनी है, उसके बाद हम स्प्रे यूज करेंगे।
इस तरह से रोक।
दोस्तों जब इसका स्प्रे हम करते हैं इन पौधे के ऊपर तो एक सुरक्षा कवच बन जाती है पूरे प्लांट के ऊपर, पूरे पत्तियाँ में एक सुरक्षा कवच सी बन जाती है, मतलब कि एक रेजिस्टेंसी बनाती है ये।
अब इस तरह से हमें जैसे फुहारे और इसे हमें याद रखें, आप हमें पत्तों की बैक साइड पे हमें स्प्रे करनी है।
जब कोई भी कीट इस पत्तों के ऊपर अंडे देते हैं या फिर अटैक करते हैं तो वो सही तरीके से वो उसका असर नहीं हो पाता। कीट जो है अक्सर हम जानते हैं इन पत्तों के बैक साइड पर ही अपने अंडे दिया करते हैं और कोमल पत्तियाँ जो होती है उस पत्तों को वो धीरे धीरे रस को चूसते हैं और हमारे पौधे स्ट्रेस में आते हैं, शौक में आते हैं, जिसके कारण पौधे हमारी ख़राब होने लगते हैं और उसमें सही तरीके से फ्रूटिंग नहीं आती है।
ये आप देख सकते हैं, इस तरह से बैक साइड पे हमें करनी है। इस आप देख सकते हैं किसी तरह का दिक्कत नहीं है, पूरी तरह से साफ है।
तो इन पत्तों के बैक साइड पे भी आपको स्प्रे करनी है, क्योंकि ज़्यादा अटैक इन पत्तों के बैक साइड पे ही होती है।
देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रीन है। यहीं पे हमें मकड़ी, रेत मकड़ी बैठती है और रस चूसती है, जिसके कारण पत्ते हमारे ग्रीन दिखने लगते हैं।
हम ऊपर से स्प्रे कर देते हैं, then वो बैक साइड पर रहते हैं तो वो जल्दी मरते नहीं हैं।
इसलिए हर पत्तों पे हमें करनी है और इस तरह से पूरी फॉलियर ये आप देख सकते हैं।
इसलिए हमें ध्यान रखनी है पत्तों के बैक साइड और पूरी पत्तों में हमें स्प्रे करनी है। तो ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही इफ़ेक्टिव करने वाली ये स्प्रे है। आप आराम से इसे बना करके यूज करके देखें, यकीनन आपको खुशी मिलेगी और बहुत ही हद तक आपको अच्छी रिजल्ट मिलेगी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आएंगे तो इस वीडियो को आप ज़रूर आप लाइक करके जाइएगा। Then अगर आप इस चैनल पे नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएंगे, क्योंकि इस तरह की वीडियो जो मैं आपके इस चैनल पे हमेशा लेके आता रहता हूँ, इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर ले ताकि हर अपडेट आने वाले वीडियो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा टाइम टू टाइम मिल सके। चलिए मैं आपकी आ, हमारी गार्डन की एक ओवरव्यू आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से हमारे गार्डन कितनी हरी भरी लगती है, क्योंकि ये पेस्टिसाइड हम हर रोज़ यूज करते हैं, मतलब हर दस दिन के बाद हम यूज करते हैं। चलिए दोस्तों एक नज़ारा आप हमारे गार्डन को देख सकते हैं, कितनी हरी भरी और ग्रीन ग्रीन लगती है। किसी भी तरह का कीट का अटैक नहीं होता, क्योंकि मैं डेली बेस पे इसे यूज करता हूँ, हर दस या बारह दिन के बाद इसे इस्तेमाल करता हूँ। देख सकते हैं पूरी रोग मुक्त है, मतलब पूरी हरी भरी हमारे गार्डन है। और भी मैं आपको और देख, दिखाता हूँ कि किस तरह से और भी आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत सा पौधा और किसी भी तरह का कीट का अटैक जल्दी नहीं हो पाता है, क्योंकि इसकी जो लिक्विड है वो बहुत ही पावर, पावरफुल होती है। ये आप देख सकते हैं कितनी ही खूबसूरत सा इस पौधे की ग्रोथ हो रही है और उसकी फ्लावरिंग आप देख सकते हैं, दिल को बहुत ही खूबसूरत सा ये मन को आ, प्यारा लगता है। देख सकते हैं बहुत ही ग्रीन ग्रीन और बहुत ही खूबसूरत सा नज़ारा आप देख सकते हैं दोस्तों। और भी है, और हमारे मनी प्लांट की भी आप ग्रोथ देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत सा ग्रोथ चल रही है मनी प्लांट की। आप देख सकते हैं ये कितनी ही ग्रीन आपको लश या ग्रीन लग रही होगी। देख सकते हैं पत्तों की साइन कितनी चमक है। तो इस तरह से पेस्टिसाइड को इस्तेमाल करेंगे। और ये हमारी बैगन की पौधे आप देख सकते हैं, इसकी पौधे की पत्तियाँ कितनी स्वस्थ है और हेल्दी फूल है। आप देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी फूल, किसी भी तरह का कीट माइट और सभी तरह का ये आप देख सकते हैं कितनी स्वस्थ है। तो इस ब्रिंजल में भी बहुत सारे बैगन लगने वाले हैं क्योंकि ये रोग मुक्त है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा, पसंद आए तो।